हलो फ्रेंड्स यमी का एजूकेशन न्यूज में आप सभी का हर्तिक स्वागत है इस वीडियो में बात करने वाले हैं तीन जनवर जो हिंदी का एक्जाम हुआ था उसमें साइकलो जी जो पूछी गई तो उनके क्या-क्या अंसर हो सकते हैं वो इस वीडियो के बात्यम से हो आएगा दोनों सामाजिक सांस्कृतिक अनवबों को पाठे करम का हिस्सा बनाया जाए किसे एहम ग्रस्त चात्र की विशेष्टा के रूप में नहीं माना जा सकता इसका जो राइट एंसर होगा चात्र अपने आकांचा इस्तर को अपने आत्म संप्रत्य के अनुसार नि इसकूलों को किस पिरकार की पाठे चर्या अपनानी चाहिए इसका ऑप्शन तीन उदार पाठे चर्या जो सभी विद्ध्यार्थियों के लिए सुलब हो ये अन्सर आएगा ठोस बस्तों पर आधारित मानसिख संक्रिया के परिनाम सरोब समस्या समधान प्याजय के संग्यान आत्मक विकास कौन सी अवस्ता को प्रेदर्शित करता है इसका राइट एंसर होगा फोर्थ ओप्शन मूर्थ संक्रिया आत्मक अवस्ता इदर ये सही योगम कौन सा है अधिगम इदर धारना प्रतिपादक समर्तक है एका उद्धिपक अनुक्रिया संबंदों की संड़चना थार्ण डाइक ने दी संक्रित अधिगम डॉल्मेन छेतर सिद्धान कुर्ट लेविन का था अंतर दरश्टि अधिगम कोलर का था तो कर नहीं है इसका अंसर होगा अनुख सिच्छ की है तीसरा उप्सन नेम लिखित में से कौन सी राष्ट्रिये पाठी चर्या रूपरे का 2005 के मार्ग दर्सक सिद्धानतों का हिस्सा नहीं है सई अंसर है फोर्त उप्सन इसकूली सिक्षा में नव उदारवाद की अवधारन को विख्षित करना सार्थक सावदिक अधिगम वैधारन किस पृतिमान का मुख्य उद्धेश है सही अंसर है उन्नत संग्ठन संग्ठक पृतिमान छेतर सिद्धानतों के अंतरगत संग्यानात्मक संड्रसना परियावाची है यह काफी कंफ्यूस वाला है जिसे छेतर सिद्धान ते अंदर संगिया नात्मक संद्धिना का परियावाची आपको बता दूँ छेतर सिद्धान जो गुट 11 है ये ज़्यादर परियावरन को मेहत्व देते थे इसमें काफी एक्जामपल भी है और जो कंफ्यूद बैदा जो हुआ है अब बोद और परि परियावरन आएगा साक्षात मानव संसाधन विकास मंत्राले द्वारा आई सीटी सूचना एवं संप्रेशन तक्निकी पर लाई गई फोर्थ आप्शन एक बन स्टॉप पोर्टल है सीखना ज्यान के निर्मान की एक प्रक्रिया है यह कथन किस परिप्रेश्य का प्रती निदित्व करता है आणसर होगा एक उप्शन रचनात्मक परिप्रेश्य का समानता गुनवत्ता वे परीमान को भारती सिक्षा का दुर्ग राहय त्रिकौन किसने कह था सही अंसर तीसरा उप्षन प्रोफेसर यस्पाल जी ने सही मिलान कीजिये संग्यानवादी अवधारना मुख्य प्रवर्तक अभी ग्राई अधीब गम के प्रवर्तक्ति आसुवेल सतहे वे गहन उपागम के फैरन्स मर्टन स्वय नियमित अधीगम के बैरी जिमर्मेन विकास वादी सिद्दान्थ पराधारित अधीगम प्याजी का इसका राइट अंसर होगा फस्ट ओप्षन इसके बाद बात करते हैं निम्न में से किसे एक प्रणाली के रूप में नहीं देखा जा सकता है पुस्त काल ले अधीगम के विविन सिद्दान्थ प्याख्या करते हैं इसका अंसर होगा ओप्षन एक अधीगम के उत्पन एवं व्यक्त होने की प्रिक्रिया का निम्न में से कौन सा एक संप्रेशन का प्रकार नहीं है राइट अंसर वैद संप्रेशन होगा शिक्षा मनुविग्यान की विशेबस्तू की व्याख्या के लिए उप्युक्त पद है इसका अंसर होगा ओप्षन टू विकास सीलता निम्न में से कौन सा एसा आवदिक संप्रेशन का उधारन नहीं है सुचना एबं संप्रेशन तक्नीकी द्वारा शिक्षा एक राष्ट्रिये अभियान के संदर में कौन सा कथन असत्य नहीं है ओप्षन टू इविशेबस्तू का उत्पादन निम्न में से कौन प्रेभुत्व बादी अनुदेश नात्मक आवियू का प्रिकार नहीं है अंसर होगा ओप्षन टू योजना विधी संग्यान का अर्थ है ओप्षन एक कर्म अर्थादकार्ये विभासा के माध्यम से स्वयम और दुनिया को समझना मैसिव ओपन ओनलाइन कोर्सेज के लिए भारतिय माध्यम है स्वयम औप्षन एक निम्न में से कौन प्रिनाली के पहलु का तत्व नहीं है राइट अंसर फोर्थ ओप्षन अध्यन एक छात्र हिंदी कविता की आलोचनात्मक व्याख्या प्रेस्तुत कर लेता है उसका यह अधिगम विवार किस अनुचेत्र में रखा जा सकता है इसका राइट अंसर होगा संग्या नात्मक अनुचेत्र निम्न में से कौन संप्रेशन प्रेक्रिया का तत्व नहीं है ओप्षन एक गन तब्ब्य कच्छा सिक्षन के संदर्म में अधिगम एवं अभी प्रेशना उत्पन करने के लिए किस प्रकार की जानकारी अप्यक्षित नहीं है ओप्षन एक विद्धा लेमे सेवा के लिए स्विक्रत नियम आवाशी अनुभब किसके माद्यम से बहतर दिया जा सकता है यहां पर बात किये बहतर अनुभब देने की तो मॉडल और कंपूटर दो हैं लेकिन ज़्यादा बहतर कंपूटर माद्यम से दिया जाएगा ज्यान तभी उपियोगी है जब वे स्वयम के निरिच्छन के द्वारा प्राप्त किया गया हो सिद्धान्थ है हूरिष्टिक विधी ओप्शन एक सीखने के लिए सीखना जो सीखा है उसे छोड़ने की और दोबारा सीखने की तत्वरता नई परिष्टितियों के प्रती लचीले वे रचनात्मक तरीके से प्रती क्रिया व्यक्त करने की महत्पून प्रिक्रिया पर जोड़ डालने की आप सकता है यह महत्पूर्णु देश था राष्टिय पार्थे चर्या रूप रेका दोहजार पंच का असमे ताके विकास के लिए सबसे महत्पूर्ण समय होगा वो होगा कि सोरा वस्ता तो यह मनोविज्ञान के तीस कोश्चन थे जो मैंने आपको बताए मैं स्वय मानता हूं कि सम्भव ताजो मैं तीस कोश्चन थो बताए है एक एकाद कोश्चन कोई डाउटफूल हो सकता है वरना सभी के आंसर इतम सटीक बताए हैं जो तथे जुटाए हैं तो यदि आपने इस तरह के समी सवाल किये है तो आपका जो पेपर है बहुत सांधर का जा सकता है तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद